हेलो दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और आप सब लोग कैसे हैं यह बताने के लिए कमेंट बॉक्स में हमेशा की तरह जय माता दी लिखकर ज़रूर सेंड करें। तो दोस्तों, आज के वीडियो में हम आपको छठ व्रत की कथा का श्रवण कराएंगे। तो चलिए सबसे पहले कथा का श्रवण कर लेते हैं। बोलो छठी माई की जय। तो चलिए शुरुआत करते हैं। कथा के अनुसार प्रियव्रत नाम के एक राजा थे। उनकी पत्नी का नाम मालिनी था। दोनों की कोई संतान नहीं थी। इस बात से राजा और उनकी पत्नी बहुत दुखी रहते थे। उन्होंने एक दिन संतान प्राप्ति की इच्छा से महर्षि कश्यप द्वारा पुत्रोष्टि यज्ञ करवाया। इस यज्ञ के फलस्वरूप रानी गर्भवती हो गई। नौ महीने बाद संतान सुख को प्राप्त करने का समय आया तो रानी को मरा हुआ पुत्र प्राप्त हुआ। इस बात का पता चलने पर राजा को बहुत दुख हुआ। संतान शोक में वह आत्महत्या का मन बना लिए, लेकिन जैसे ही राजा ने आत्महत्या करने की कोशिश की, उनके सामने एक सुंदर देवी प्रकट हुई। देवी ने राजा को कहा कि मैं छठी देवी हूँ। मैं लोगों को पुत्र का सौभाग्य प्रदान करती हूँ। इसके अलावा जो सच्चे भाव से मेरी पूजा करता है, मैं उसके सभी प्रकार के मनोरथ को पूर्ण कर देती हूँ। यदि तुम मेरी पूजा करोगे तो मैं तुम्हें पुत्र रत्न प्रदान करूँगी। देवी की बातों से प्रभावित होकर राजा ने उनकी आज्ञा का पालन किया। राजा और उनकी पत्नी ने कार्तिक शुक्ल पक्ष की छठी तिथि के दिन देवी छठी की पूरे विधि विधान सहित पूजा अर्चना की। इस पूजा के फलस्वरूप उन्हें एक सुंदर पुत्र की प्राप्ति हुई। तभी से छठ का पावन पर्व मनाया जाने लगा। तो दोस्तों, जैसे छठी माई ने राजा और मालिनी रानी की सुनी, वैसे ही भगवान सबकी सुने, सबका कल्याण करे। जय हो माता छठी देवी की। ऐसी ही एक छोटी सी कथा और है। इस कथा के अनुसार जब पांडव अपना सारा राजपाट जुए में हार गए थे, तब द्रौपदी ने छठ व्रत रखा था। इस व्रत के प्रभाव से उनकी सारी मनोकामनाएं पूरी हुई तथा पांडवों को राजपाट वापस मिल गया। जय हो छठी माई की। तो दोस्तों, आशा करते हैं कि आपको छठ व्रत की कथा पसंद आई होगी। अगर आपको यह कथा पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और मुझे सपोर्ट करने के लिए अगर चैनल पे पहली बार हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास में जो बेल आइकन है उसे भी दबा दें ताकि मेरी आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। जय माता दी।